तो कैसे हैं आप दो तो आज हम उस एप की बात करेंगे जिसके लिए मोदी जी भी कहते हैं ये पब जी वाला है क्या तो श्रूँ करते हैं अब बात करते हैं पब जी के इतिहास की दरसल पब जी के शुरूआत एक जैपरिस मूवी से हुई थी जिसका नाम था बैटर रोयल जो की साल 2000 में रिलीज हुई थी शायद इसी मूवी से इस गेम को अपना नाम फिलियर अन्नोंस बैटल ग्राउंड्स मिला अब बात करते हैं पब जी को डवलप परने वाले क्रू की इस गेम के डारेक्टर है ब्रेंडन ग्रीन जो की एक आईरिश गेम डवलपर है और गेमिंग कमपनी ब्लू होल की अगर बात करें इसके गेम प्ले की तो मैं समस्ता हूं आप इससे अच्छी तरह वाकिफ होंगे तो अपने एक्सपीरियंस को कॉमेंट वाक्स में शेयर करना ना भूले कुछ समय पहले तक यह गेम केवल पीसीज के लिए अवैलेवल था ले पबजी मुवाइल और फिर साल 2019 में आ गया पबजी का छोटा भाई याने की पबजी मुवाइल लाइट और जो अब पबजी गेम की शुरुवात में दो हम्पनीज के नाम देखते हैं लाइट स्पीर और क्वांटम स्टूडियो यह दोनों ही टैंसेंट गेम्स की इंटर और फास्ट रिफ्लेक्स के रिए बहुत ज़्यादा फेमस हैं और इस लिस्ट में आगे बढ़ते हुए दूसरे नंबर पे आते हैं सेरी ओटन जो की कोडिया के प्लियर हैं और अपने गेमिक चैनल एथेना गेमिक के लिए पॉपूलर हैं और इस लिस्ट में तूसरे नं नमन माथोर जैने आप सोल मोटल के नाम से भी जानते हैं यह अपनी हाई रिफ्लेक्स और प्रो लेवल गेमिंग के लिए जाने जाते हैं और लिस्ट के आखरी और पांच वे नंबर पे आते हैं मलेशिया के ब्यू ब्यू जो की अपने स्कुएट गेम प्ले के लिए क्थी फर वाचि आप वीडियो जुए जाने बाइस बदी ब्यूड है